Back to my YouTube channel दोस्तों, जितने भी CTET fail student हैं आप लोगों के लिए खुशखबरी। जी हाँ, आपको बता दें कि सीटेट का रिजल्ट जो है वो फिर से जारी किया जाएगा, यानी कि बहुत सारे स्टूडेंट इस बार फेल किए हैं, आप लोगों को पता है। वन टू फाइव में इस बार बीपीएससी में काफ़ी स्टूडेंट पास कर गए हैं, लेकिन सीटेट में फेल कर गए हैं एक दो नंबर से। तो बहुत ज़्यादा नुकसान हो रहा है स्टूडेंट को, क्योंकि वो बीपीएससी में तो पास है लेकिन सीटेट में फेल है। तो इसके लिए स्टूडेंट को क्या करना पड़ेगा, गवर्नमेंट फाइनली जो है फिर से आप लोग का रिजल्ट जारी करने वाली है, जिससे कि मैंने पहले भी बोला था कि आप लोग चैलेंज कर सकते हैं, जिससे कि आपका नंबर बढ़ जाएगा। और जो जो स्टूडेंट खास करके बीपीएससी में पास हैं उनको सीटेट में जो है वो पास किया जाएगा। ठीक है, अगर आपने सही सही क्वेश्चन सॉल्व किया होगा, अगर आप हकदार हैं नंबर बढ़ने के, अगर आपको लगता है कि हंड्रेड परसेंट आप श्योर हैं तो आपका नंबर बढ़ेगा और फिर से रिजल्ट जारी करने की यहाँ पे बातें की गई। आप देख सकते हैं यहाँ पे न्यूज़ पेपर में मैं आप लोगों को दिखाने वाली हूँ कि क्या-क्या बताया गया है। तो सबसे पहली चीज़ आपको बता दें कि वीडियो को आप लोग जल्दी से लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि ऐसी ही पल पल की खबर आपको मेरे चैनल के माध्यम से मिलती रहेंगी। देखिए CTET Result को लेकर बड़ी खबर आप देख सकते हैं, यहाँ पे बताया गया है कि रिजल्ट तो पहले ही आ चुका है, लेकिन ये वाली अपडेट देखिए, यहाँ पे बताया गया है कि क्या सीटेट का रिजल्ट फिर से जारी होने जा रहा है। बहुत बड़ी अपडेट है, आज की अपडेट है सीटेट न्यूज़ टुडे। ठीक है, तो फिर से जारी करने का ये मकसद क्या है गवर्नमेंट का, ठीक है, अभी इस पे बातें चल रही हैं। मकसद यही है जो मैं दो चार दिन से आप लोगों को बता रही हूँ कि बीपीएससी में स्टूडेंट पास हुए हैं और सीटेट में काफ़ी स्टूडेंट जो वो फेल हो गए, खास करके एक दो नंबर से। ये आप सोच सकते हैं कितनी बड़ी मुश्किल क्या बीत रही होगी उन स्टूडेंट पे जो बीपीएससी पास कर गए हैं लेकिन सीटेट में एक दो नंबर से फेल हैं। ठीक है, उनके लिए कुछ उनके उनका जो है नुकसान ना हो, वो स्टूडेंट हताश ना हो, जिसके लिए ये डिसीजन लिया जा रहा है। हम यहाँ पे देख लेते हैं कि क्या लिखा गया है। सबसे पहले देखिए कि CTET Result को लेकर बड़ी जानकारी देखने को मिल रही है कि सीटेट का रिजल्ट फिर से जारी हो सकता है। ठीक है, और अभ्यर्थियों का इंतजार कभी भी समाप्त हो सकता है। ठीक है, यानी कि फिर से जो है यहाँ पे फाइनल जो है डिसीजन लिया गया है कि फिर से जो है रिजल्ट जारी हो सकता है। इस चीज़ पे थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा कि फिर से रिजल्ट हो सकता है। अभी इस पे बातें चल रही हैं, कंफर्म हंड्रेड परसेंट नहीं है, लेकिन यहाँ देखिए आप सभी की जानकारी के लिए बता देते हैं कि सीटेट का रिजल्ट जारी होने की दस परसेंट ही संभावना है, बाकी नब्बे परसेंट CTET Result फिर से जारी होने की कोई संभावना नहीं है। ठीक है, दस परसेंट की जो है यहाँ पे संभावनाएं जो है वो दी जा रही है कि दस परसेंट संभावना है कि फिर से दोबारा रिजल्ट जारी हो सकता है। ठीक है, क्यों? क्योंकि ये दस परसेंट भी पहले संभावना नहीं रहती थी। क्यों? इस बार बीपीएससी के चलते। ठीक है, बस आपकी आवाज़ जो है वो गवर्नमेंट तक पहुंचनी चाहिए। ठीक है, देखिए गवर्नमेंट अपने मन से दस परसेंट जो है मन बना के रखी है कि दोबारा से रिजल्ट जारी कर दें इन स्टूडेंट का, क्योंकि जो स्टूडेंट एक दो नंबर से फेल हो गए हैं उनका फिर से दोबारा रिजल्ट जारी कर दें।
ताकि उनका बीपीएससी में सिलेक्शन हो जाए, ठीक है। लेकिन नब्बे परसेंट अभी तक जो है उम्मीद नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि कोई भी स्टूडेंट अपनी आवाज़ नहीं उठा रहे हैं। हम हर एक वीडियो में आप लोग को बता रहे हैं कि अपनी आवाज़ उठाइए, ठीक है। आप लोग सब एकजुट हो करके आवाज़ उठाइए, खास करके एक से पाँच तक के लिए स्टूडेंट जो डीएलएड किए हुए हैं और एक से पाँच तक के स्टूडेंट हैं, ठीक है। और बीपीएससी में सिलेक्शन हो चुका है खास करके जिन लोगों का, उनके लिए काफ़ी ज़्यादा। देखिए बीपीएससी में सिलेक्शन का मतलब ये नहीं आप कहिएगा कि बीपीएससी का तो रिजल्ट नहीं आया है फिर कैसे पता चलेगा सिलेक्शन। अरे यार कट ऑफ तो आप लोग को मिला है ना, कट ऑफ तो आप लोग को मिल गया है, आप लोग को पता चल गया है किसी का पचास नंबर है, साठ नंबर है, चालीस नंबर है, किन्हीं का सत्तर नंबर है, किन्हीं का बहत्तर नंबर है, ठीक है। इस तरीके से सबका तो नंबर पता चल गया है ना, तो वही है, आप पास ही हैं। अगर इतने ज़्यादा नंबर आप लोग के हैं तो आप पास ही हैं, आप फेल हो ही नहीं सकते। हाँ, डर किन स्टूडेंट को है जिनको कि चालीस नंबर है, ठीक है, चालीस से नीचे है, ठीक है, इन स्टूडेंट को थोड़ा सा डर है कि भाई हम पास हैं कि नहीं हैं। लेकिन जो पचास हैं उससे ऊपर है उन लोगों को डरने की घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है, सभी पास हैं। तो उन स्टूडेंट को आवाज़ उठाना है ताकि ये नब्बे परसेंट भी कन्फर्म हो जाए और आपका सीटेट का रिजल्ट दोबारा जारी हो जाए, ठीक है। और यहाँ देखिए, लेकिन अभ्यर्थियों में उम्मीद ज़रूर दिखाई दे रही है, लेकिन आप सभी को बता दें कि सीटेट दिसंबर दो हज़ार तेईस के लिए सीटेट का जो नोटिफिकेशन है वो अक्टूबर के पहले सप्ताह में जारी कर दिया जाएगा और लाखों उम्मीदवारों का इंतजार कभी भी समाप्त हो जाएगा, ठीक है। यानी कि आप लोग को पता है कि फिर से ये सीटेट का एग्ज़ाम होने वाला है दिसंबर में, ठीक है, दिसंबर में फिर से एग्ज़ाम होने वाला है। लेकिन यहाँ पे साफ साफ बता दिया गया है कि अगर नोटिफिकेशन जो है अक्टूबर में आ गया, ठीक है, अगले एग्ज़ाम का, तो फिर आप लोग का यहाँ पे रिज़ल्ट जो दोबारा आप लोग का जारी करने की बात चल रही है वो नहीं होगा, आप इंतज़ार करते ही रह जाइएगा। अक्टूबर में अब देरी नहीं है, ठीक है। दिसंबर का एग्ज़ाम का नोटिफिकेशन जारी होने से पहले आप लोगों को क्या करना है, आप लोगों को आवाज़ उठानी है कि दोबारा से रिज़ल्ट जारी किया जाए, क्योंकि देखिए रिज़ल्ट इस बार अच्छी तरीके से जारी नहीं किया गया है। रिज़ल्ट जो है काफ़ी कम स्टूडेंट का ही हुआ है, ठीक है। पूरे ऑल इंडिया में अगर बात कर लें तो कम से कम पेपर टू में आपको बता दें कि चौदह चौदह लाख से ज़्यादा स्टूडेंट फॉर्म फिल किए थे, ठीक है। लेकिन पास कितने किए हैं, सिर्फ एक लाख समथिंग पास किए हैं। आप सोच सकते हैं कितनी कम स्टूडेंट पास किए, पूरे ऑल इंडिया की बात कर रहे हैं हम। बिहार की बात करेंगे तो सिर्फ पाँच हज़ार ही स्टूडेंट पास कर पाए हैं पेपर टू में, ठीक है। लेकिन आपको बता दें पेपर अगर वन की बात कर लें तो पेपर वन में जो है पंद्रह लाख समथिंग स्टूडेंट जो है वो फॉर्म फिल किए थे, लेकिन पास कितना पर कर पाए हैं, तीन लाख के लगभग में स्टूडेंट पास किए हैं, ठीक है, पूरे ऑल इंडिया में। अगर बिहार की सिर्फ बात कर ले तो उनचालीस से चालीस हज़ार स्टूडेंट बिहार में पास किए, तो काफ़ी कम स्टूडेंट इस बार पास किए हैं। तो जिसके लिए कि फिर से दोबारा रिजल्ट दस परसेंट जो उम्मीद है वो काफ़ी है, ठीक है। दोबारा रिजल्ट पूरी लाइफ में कभी भी जारी नहीं किया गया था, लेकिन इस बार गवर्नमेंट की तरफ से दस परसेंट भी अगर आप लोगों को जो है सहानुभूति दिया जा रहा है तो उस पर आप लोग का आवाज़ उठाने का काम है ना। गवर्नमेंट अपने मन से कुछ भी नहीं करेगी, ठीक है। अपने मन से गवर्नमेंट ने सीटेट को अपेयरिंग वाले को मौका नहीं दिया था, नहीं दिया था ना। आप लोग आवाज़ उठाए थे तभी आप लोग को मौका मिला था। इक्कीस से तेईस वाले को गवर्नमेंट ने अपने मन से मौका नहीं दिया था, आप लोग जब आवाज़ उठाए थे तो मौका मिला था, है ना। तो इस बार हर चीज़ जो नहीं होता था पहले वो हो रहा है, दोबारा रिपीट हो रहा है, जो लाइफ में कभी भी नहीं हुआ, एक साथ बैक टू बैक वैकेंसी आ रही है, है ना। एक वैकेंसी वैकेंसी समाप्त नहीं हुई कि दोबारा वैकेंसी आने की कगार पे है, तो ऐसा कभी भी नहीं हुआ था, सब लोग आश्चर्यचकित हैं। तो इस बार कुछ भी हो सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे साफ साफ बताया गया कि दस परसेंट संभावना है कि रिजल्ट दोबारा जारी हो सकता है, स्टूडेंट को इंतजार है। अगर ऐसा हो गया तो काफ़ी स्टूडेंट का बीपीएससी में सिलेक्शन हो जाएगा, ठीक है। बीपीएससी में सिलेक्शन, देखिए बीपीएससी में काफ़ी स्टूडेंट पास हैं, सीटेट के कारण वो छट जाएंगे। तो ऐसा मत करिए, आप लोग सब साथ दीजिए दीजिए जो बीपीएससी में नहीं भी पास हैं वो भी साथ दीजिए, वो भी आवाज़ उठाइए, क्योंकि इस बार आप सीटेट में पास कर जाइएगा ना तो अक्टूबर का जो वैकेंसी आने वाला है बीपीएससी का फिर से, उसमें आप फॉर्म फिल कर सकते हैं, ठीक है। तो इस इसका मत चिंता करिए कि अभी जो बीपीएससी का फॉर्म निकला है, इसमें जो एग्ज़ाम दी इसमें हम नहीं पास हो रहे तो हमको क्या मतलब है। अक्टूबर में फिर से तो वैकेंसी आने वाली है ना सत्तर हज़ार प्लस, इसमें तो आप लोगों को फॉर्म फिल करना है और एग्ज़ाम आपका तो दिसंबर में होगा। अगर सीटेट का दोबारा एग्ज़ाम दीजिएगा तो इसी के आधार पे आप फॉर्म फिल कर सकते हैं ना अक्टूबर वाले वैकेंसी में। तो इसलिए इस बार का सीटेट का रिजल्ट काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग था और स्टूडेंट के लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण था, ठीक है। तो वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए आज के लिए इतना ही, thank you.